नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल अपनी क्लास में दोस्तों यदि आप इस साल कॉलेज के विद्धारती हो तो दोस्तों मैं अची तरह से जानता हूँ कि आपके इस समय दिल और दिमाग के अंदर केवल यही टेंसन चलती होगी कि आखिर हमारी परिक्षाय वो होने वाली है या फिर नहीं होने वाली तो दोस्तों आपके ये जो टेंसन है वो अब खतम हो चुकी है क्योंकि सरकार ने जो college परिक्षाओं को करवाने और ना करवाने को लेकर जो committee कटिति की थी दोस्टों इस committee ने अपना निर्णे है वो ले लिया है दोस्टों इस committee ने सरकार को रिपोर्ट सुंपी है और इस report में कहा गिया है कि विध्यार्तियों को इस साल promote कीजिए जियां दोस्तों परमोट होंगे 30 लाग कॉलेज स्टुडेंट तो इसमें आप देख सकते हैं दोस्तों कमीटी जो है उसने रिपोर्ट में कहा है कि यूजी फस्ट एर और यूजी सेकंड एर इन दोनों की विध्यारतियों को परमोट किया जाए जियां दोस्तों यहाँ पर फस्ट एर और सेकंड एर की विध्यारति हैं वो दोस्तों इसल परमोट होंगे और दोस्तों जो फाइनल एर की विध्यारति हैं उनकी दोस्तों परिक्चा है वो ली जए यह दोस्तों कमीटी ने सिफारिश की है सरकार से दोस्तों आप जैसे ही विध्यारतियों को पता लगा कि सरकार final year की प्रिक्षा जरूँड लेगी उनल विध्यारतियों को पर्मोट नहीं कि अदाएगा दोस्तों जो final year की विध्यारती है उन्हों ने धरना परजशने वो स्टार्ट कर दिया है सरकार के इलाव तो देख सकते हैं NSUI संगटन जो कि दोस्तों चातर संगटन है वो दोस्तों आप पानी की टंकी पर चड़ गया है फाइनल येर स्टुडेंट को परमोट करने की मांग है वो दोस्तों सरकार से की जा रही है देखिए इसमें कहा गया है कि राजी कि ये डुंगर कोलेज में टंकी पर चड़े चातर UGC की गाइडलाइन की विरोध में कर रहे हैं नारे बाजी यानि कि दोस्तों जो फाइनल येर की स्टुडेंट हैं वो दोस्तों चाते हैं कि हमें भी परमोट किया जाए दोस्तों तो इसमें आप देख सकते हैं जो आमारे पास में N.E.C.O.E. संगटन है जो कि चातरों का हमेशा साथ देता है उन्होंने दोस्तों यापे ट्वीट किया है कि परमोट यूनिवर्सिटी स्टुडेंट दोस्तों तो चलिए मैं आपको फूरी खबर एवो पढ़कर बताता हूँ तो आप देख सकते हैं नरेंतर मोदी जी और जो यूजी सी है उनको दोस्तों N.E.C.O.E. संगटन कहरा है कि इस समय चातर जो हैं वो बहुत ही मुश्किल स्थिती से गुजर रहे हैं आप सब का दायतों बनता है कि कॉलेज के चातरों की समश्चाओं को सुना जाए और फस्ट एर और सेकेंडियर के विद्धारती हैं उनको दोस्तों इस साल परमोट किया जाए और साथ ही जो फाइनल येर की प्रिक्षा है उसे दोस्तों यहाँ पे ओपलाइन बोड में ना कराया जाए बलकि दोस्तों ओनलाइन मोड में कराया जाए ताकि दोस्तों विद्धारती हैं उनकी हेल्थ है वो बढ़िया रहे सके तो देखिए ओपन बुक एक्जाम है वो पर्मोट कर दो, उनकी परिक्षा मतलो, क्योंकि दोस्तों यदि आप परिक्षा लोगे, तो किसी विद्धारती की जान है, वो भी जा सकती है, दोस्तों तो आप देख सकते हैं, इसमें बताया गया है कि परदेश सरकार ने बनाई थी कमिटी, यानकि दोस्तों जो सरकार है, कोलेज परिक्षाओं को लेकर कमिटी ये वो बनाई थी, दोस्तों इस कमिटी ने सरकार को पस्ताव बेजा है, कि इस साल आपकी परिक्षा हैं वो ना ली जाए, चाहे दोस्तों आप किसी भी कोलेज की विद्धारती हो, चाहे आपकी बीए है, बीएस्सी है, बीकॉम है, चैया फर्स्ट एयर के हो या सेकेंड एयर के हो यूजी पूजी की प्रिक्षा है वो दोस्तों इस साल ना ली जाए। दोस्तों इसे के साथ में मैं आपको एक और खुशकपरी देना चाहूंगा जो हमारे पास में सबसे बड़ा बोर्ड है यूजी सी बोर्ड जो कि दोस्तों सभी विश्व विद्दाल्यों को कंट्रोल करता है दोस्तों इस यूजी सी बोर्ड ने कहा है कि जो भी विश्व वि यानिकि UGC इसने दोस्तों परिक्षाओं के समन्द में सभी युनिवर्सिटी को पहले चूट दे रखी है उन्हें स्थानी इस्तर पर हालात की समिक्षा करते हुए परिक्षा कराने या ना कराने के समन्द में फेसला लेने को कहा गया है यानिकि दोस्तों विश्व दोस्तों तो इस परकार से अब देखने माला ये होगा कि जो कमीटी ने कॉलेज विध्यारतियों को परमोट करने की जो बात है वो दोस्तों सरकार को रखी है दोस्तों इस सरकार बात कब मानती है और दोस्तों कब आपके फैसला है वो आता है परमोट होने का और दोस्तों मु किसे ने वीडियो में तब तक लिए जय हिंद जय भारत